हेई गाईज दिस इज मनीशा सिंग लेकर आई हूँ आप सभी के लिए एक और जबरदस्त गवर्मेंट जॉपी अपडेट जो की डायरेक्ट निकल के आ रहा है यूपी ट्रीपल सी की तरफ से वेरियस पोस्ट रिकूट्मेंट 2023 के लिए फ्रेंट्स यह आपका और इंडिया की वेकेंसी है मेल और फिमल दोनों ही कैटगरी के कैंडिडेट्स के लिए बेहत खास अपरचुनीटी है प्लस में आपका ग्रूप सी का पोस्ट रहेगा और सबसे खास बात इस वेकेंसी के लिए यह रहने वाला है फ्रेंट्स की यहाँ पर आपका जो पेपर होगा ना उसमें आपको मैट्स के क्वेशन नहीं पूछे जाएंगे तो जिन बच्चों का मैट्स वीक है उनके लिए यह बहुत अच्छी अपरचुनीटी रहने वाली है तो चलो फ्रेंट्स बता देती हूं कि किन किन पोस्ट के उपर वेकेंसी आई है तो आपका फ्रेंट्स फर्स्ट पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट देन आपका जूनियर कलरक और असिस्टेंट ग्रेड थ्री के पोस्ट पर यह वेकेंसी आपकी आउट हो चुकी है तो चलिए फ्रेंज इस वेकेंसी के रिगार्डिंग हम लोग डीटेल वे में डिसकसन कर लेते हैं कि इसका सेलेक्शन प्रोसेस, इलिजिबलीटी क्राइटेरिया, एज लिमिट, एजुकेशन, क्वालिफिकेशन क्या रिक्वार्ड है साथ ही साथ आपको एग्जाम की पैटर्ण, जॉब लोकेशन, इनिशल इन्हेंट सेली, सारा कुछ आपको बताने वाली हूँ तो अगर आप भी इस वेकेंसी के रिगार्डिंग थोड़े से भी इंटरेस्टेड होंगे, तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखना सो चलो बीना टाइम को वेश्ट करते हुए, लेट्स स्टार्ट दे वीडियो, पतादू आपको की टोटल नंबर ओफ सीट्स यहाँ पे 3831 रखा गया है, तो चलो मैं बतादू कैटागरी वाइज सीट्स को किस तरह से डिस्टिब्यूट किया गया है जेनरल कैंडिडेट्स के लिए 1889 सीट है, EWS के लिए 326, OBC के लिए 763, SC वालों के लिए 770, ST के लिए 83 सीट्स रखा गया है, ओवरॉल 3831 सीट्स है तो चलो अब आप सोच रहोंगे कि किन डिपार्टमेंट्स के अंडर आपको यहाँ पर वर्ट करना पर सकता है, तो मैं हूँ न मैं बता देती हूँ आपको डिपार्टमेंट के नाम राजस बिभाग, सिचाई एवं जल संसादन, बाल विकास, सेवा, सिक्षा बिभाग, महिला करलयान, गरामीन विकास, मतलब जो भी सरकारी डिपार्टमेंट है ना आपको यूपी गवर्टमेंट के अंडर उसके अंडर आपको वर्ट करना पर सकता है और बाकी के डिपार्टमेंट आइफ्रेंट्स आपको स्क्रीन पे शो कर रहे होंगे और अगर स्क्रीन शॉट में समझना आइफ्रेंट्स तो आपके लिए न मैं टेलिग्राम चैनल पे नोटिफिकेशन पोस्ट कर देती हूँ तो आप वहाँ पे जा करके भी देख लेना तो चलो मैं बता दू इंपोर्टेंट डेट्स क्या रहने वाला है तो आपका जो फॉर्म स्टार्ट होगा 12th of September 2023 से स्टार्ट होगा and last date to apply आपका 3rd October 2023 रहने वाला है आपको फ्रेंट से इंतजार करना है 12th September का ना कि 3rd of October का जैसे ही 12th September को आपका ये फॉर्म स्टार्ट हो चलो आप मैं बता देती हूं फॉर्म की फी क्या रहने वाली तो फ्रेंट्स आल कैटगरी केंडिडेट से यहां पर 25 रूपीज रहने वाला है जी हाँ फ्रेंट्स काफी अकम और रीजनेबल आपको फॉर्म की फी रखी गए क्योंकि UP गवर्मेंट की है तो ये चीज 25 रूपीज यहां पर लिया जाएगा एज लिमिट की अगर बात करू तो योर एज बिल बी कैलकुलेटेट एज उन 1 जुलाई 2023 मिनिमम एज 18 एर्स एं मैक्सिमम 40 एर्स और रिलेक्सेशन आपको UPAAAC का जो रूल से उसकी अकॉर्डिंग दिया जाएगा जो गवर्मेंट र निर्धारित कर रख है रिलेक्सेशन वो आपको मिलेगा यहां पर तो चलो हम लोग सबसे इंपर्टेंट मुद्दा डिसकस कर लेते हैं इलिजिब्लिटी क्राइटेरिया तो फ्रेंट्स फर्स्ट अफ आपके पास UPAAAC पेट 2022 का स्कोर कार्ड होना चाहिए तो जिन बच्चों ने लास्ट यार UPAAAC पेट का एक्जाम दिया था वो इसके लिए इलिजिबल रहने वाले साथ ही साथ फ्रेंट्स आपके आपके पास स्कूल, यूनिवर्सिटी या बोड से आपने 10 प्लस टू पास आउट कर लिया तो आप इलिजिबल रहने वाले हो थार्ट फिंग आपका होता है फ्रेंट्स यहां पर कि आपका टाइपिंग स्पीड भी देखा जाता है हिंदी टाइपिंग 25 वर्ट्स पर मिनट और इंग कोच रहेंगे कि NIE LIT CCE क्या है स्वारी CCC क्या है नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ एलेक्ट्रोनिक्स और इन्फरमेशन टेकनलोजी से आपका CCC यानि कोर्स और कंप्यूटर कंसेप्ट का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए चलो फ्रेंट्स आप बता दू कि सेलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है तो सेलेक्शन आपका जो है टू मेजर स्टेज पर डिपेंडेबल रहने वाला है फर्स्ट आपका रिटेन एक्जाम होगा देन होगा आपका टाइपिंग टेस्ट जो की क्वालिफाइंग नेचर का रहने वाला है उसके बाद फ्रेंड जैसे हर जॉब में होता है सिंपल सा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्लस में आपको मेडिकल टेस्ट तो होगा ही तो चलो फ्रेंड सबसे पहले आपको एक्जाम की प्रैटर्न एक्स्प्लेन कर देती हूँ आपको 100 कोशन का पेपर होगा 100 मार्क्स के लिए 2 आवर्स में कंड़ाइ जाएगा निगेटी मार्किंग भी है 1 फोर्थ यानि की 0.25 का ये आपका ओफलाइन पेपर होता है OMR बेस्ट और इसमें पेपर बेस्ट आपका रहने वाला है तो चलो अब बता देती हूँ subject wise क्या क्या कितने कोशन कितने मार्क्स के पूछे जाएंगे आपको हिंदी comprehensive and writing ability के 30 कोशन 30 मार्क्स के लिए जेनरल इंटेलिजेंस के 15 कोशन 15 मार्क्स के लिए मतलब कि जेनरल इंटेलिजेंस बोले तो reasoning जेनरल इंटेलिजेंस के 20 कोशन 20 मार्क्स के लिए concept of computer and IT and contemporary technology development in this film मतलब कि आपको computer related question रहेगा 15 कोशन 50 मार्क्स के लिए UPSPSLG के आपको 20 कोशन 20 मार्क्स के लिए रहेगा overall 100 कोशन 100 मार्क्स के लिए 2 hours का आपका paper रहने वाल है तो इसके बाद आपका होता है typing test जो की qualifying nature का है तो इसमें आपको यो हिंदी word का typing होगा 25 words per minute की speed होनी चाहिए minimum and English में आपको 30 words per minute की speed होनी चाहिए qualifying है इसके बाद अगर आप qualify कर लेते हो friends तो होता है आपका dv and आपका medical उसके बाद आपको आपकी joining letter and allotment मिल जाती है तो अब आप सोच रहे होंगे कि join करने के बाद salary क्या मिलेगा मुझे तो चलो मैं हूना मैं बता देती हूं आपको यहां पर आपका basic pay is 5200 to 20,200 but initial enhanced salary आपको 29,000 दिया जाते है तो यह तो बस कहने के लिए होता है friends but आप जब join कर लेते हो न तो आपका salary जो मिलता है per month आपको 30 to 35,000 के बीच में आपको salary per month मिल जाता है इसमें अच्छे कासे perks and allowances होते हैं जो per year आपको salary में increment भी देखने को मिल जाती है and job location की रही बात तो job location अगर UP की job है तो UP state में ही होने वाली है and आपका friends exam center भी UP में जाके ही आपको exam देना पर सकता है so I hope कि अब मैंने जो भी detail आपको बता है UPAAA सी various post recruitment 2023 के regarding आप उसको अच्छे से समझ पा रहे होंगे और अगर समझने में थोड़ी सी भी दिक्कत है तो comment section में पूछो friends hesitation करने की जर्रत नहीं है और अगर लगता है कि हाँ मुझे hesitation हो रहा है कि comment section में कैसे पूछू तो आपके लिए friends description box में मेरे instagram का facebook page का telegram channel तीनों का link दिया गया है तो आप वहाँ पे भी जाके follow करके मुझे question पूछ सकते हो और आपका जो ये job का notification है ना वो मैं अपने telegram channel पे post कर दूँगे तो आप वहाँ जाके download करके notification अच्छे से देख लेना और अगर वीडियो पसंद आई हो friends तो वीडियो को एक like करना मत भूलना मेरे channel को subscribe कर लेना notification bell को भी all पे set कर देना ताकि मेरी सारी new new job update की वीडियो सबसे पहले आप सभी तका है और अपने friends की भी help करने चाहिए इसके लिए मेरी वीडियो को अपने friends के साथ भी आप share कर दिया करो ताकि उनको भी upcoming job vacancy की वीडियो के बारे में पता चल सकी कौन-कौन सी vacancy आने वाली कैसे उसकी त्यारी करनी है सो चलो friends मिलूंगी फिर से new job update की साथ तब तक की लिए stay tune bye bye take care